हमारे वीडियो अंग्रेजी में देखने के लिए फॉलो करें हमारा ही दूसरा YouTube channel Drishti IAS English.
Today's G के प्रोग्राम में आपका स्वागत है। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत पिछले अभ्यास प्रश्न से करते हैं। आपसे पूछा गया था कि हाल ही में जारी फीफा मेंस वर्ल्ड रैंकिंग में भारत किस पायदान पर है? पचासवें, पचहत्तरवें, एक सौ दोवें या एक सौ आठवें? नवीनतम फीफा मेंस वर्ल्ड रैंकिंग में भारतीय फुटबॉल टीम को 108वें स्थान पर बरकरार रखा गया है। गौरतलब है कि कोरोना वायरस महामारी के कारण मार्च 2020 में अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैचों को निलंबित कर दिया गया था, जिसके चलते इस बार की रैंकिंग में कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। इस रैंकिंग में बेल्जियम पहले, फ्रांस दूसरे और ब्राज़ील तीसरे पायदान पर हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी यानी 108वें। पहला प्रश्न, किस राज्य सरकार ने कोविड 19 के प्रसार को रोकने के लिए घर घर निगरानी नामक ऐप लॉन्च किया है? ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा या मध्य प्रदेश। पंजाब सरकार ने कोविड 19 के प्रसार को रोकने के लिए घर घर निगरानी नामक एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है। इस पहल के अंतर्गत आशा कार्यकर्ताओं और सामुदायिक स्वयंसेवकों को शामिल किया गया है, जो घर घर जाकर कोरोना वायरस के शुरुआती लक्षणों की जाँच करेंगे। इसमें पंजाब के पूरे ग्रामीण और शहरी आबादी के 30 वर्ष से अधिक आयु के लोगों का सर्वेक्षण किया जाएगा। साथ ही यह सर्वेक्षण 30 वर्ष से कम आयु के लोगों की इन्फ्लुएंजा जैसी बीमारी को भी कवर करेगा। यह सर्वेक्षण पिछले एक सप्ताह के दौरान किसी व्यक्ति की पूर्ण चिकित्सा एवं स्वास्थ्य स्थितियों को कैप्चर करेगा और उसकी बीमारियों का पूरा विवरण तैयार करेगा। इस पहल से राज्य को अपनी कोविड नियंत्रण रणनीति को आगे बढ़ाने के लिए एक अत्यंत महत्वपूर्ण डेटाबेस विकसित करने में मदद मिलेगी। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी यानी पंजाब। दूसरा प्रश्न, विश्व रक्तदाता दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है 14 जून, 15 जून, 16 जुलाई या 17 जुलाई। हर साल 14 जून को दुनिया भर में विश्व रक्तदाता दिवस मनाया जाता है। इस वर्ष के लिए इस दिवस की theme safe blood saves lives रखी गई थी। यह दिवस रक्तदान के महत्व और जीवन बचाने में इसके योगदान के बारे में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से मनाया जाता है। वर्ष 2004 में WHO, International Federation of Red Cross और रेड क्रिसेंट सोसाइटी द्वारा इस आयोजन की शुरुआत की गई थी। गौरतलब है कि 15 जून को World Elder Abuse Awareness Day मनाया जाता है। तो इस प्रश्न में विश्व रक्तदाता दिवस पूछा गया है, तो यह 14 जून को मनाया जाता है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। तीसरा प्रश्न, निम्न में से किसने सुरक्षा बलों की वर्दी को सैनिटाइज करने के लिए जर्मी क्लीन नामक एक सैनिटाइजिंग चैम्बर विकसित किया है? आईआईटी दिल्ली, आईआईटी हैदराबाद, डीआरडीओ या आईसीएमआर। कोरोना वायरस महामारी के दौरान जोखिमों के मद्देनजर डीआरडीओ ने सुरक्षा बलों की वर्दी को सैनिटाइज करने के लिए जर्मिक्लीन नामक एक सैनिटाइजिंग चैम्बर विकसित किया है। इस चैम्बर के ज़रिए वर्दी के 25 पेयर्स को 15 मिनट के भीतर सैनिटाइज किया जा सकता है। डीआरडीओ ने इस तकनीक का विकास दिल्ली पुलिस द्वारा उनकी वर्दी, बेंत, शील्ड, हेलमेट इत्यादि को सैनिटाइज करने की आवश्यकता बताने पर किया है। यह sanitising chamber Parliament Street police station में स्थापित किया गया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी यानी डीआरडीओ। चौथा प्रश्न, निम्न में से किसे केरल हॉकी का द्रोणाचार्य कहा जाता है? ऑप्शन है श्रीधर शिनॉय, मनप्रीत सिंह, दिनेश नायक या पी आर श्रीजेश। हाल ही में केरल के पूर्व हॉकी कोच ShreeDhar Shenoy का निधन हो गया है। ShreeDhar Shenoy को जमीनी स्तर पर बच्चों के साथ कड़ी मेहनत करने के लिए केरल हॉकी का द्रोणाचार्य कहा जाता है। ऐसे समय में जब केरल में फुटबॉल और क्रिकेट लोकप्रिय थे, उन्होंने हॉकी को बच्चों के बीच लोकप्रिय बनाया। वे सत्तर के दशक में राष्ट्रीय खेल संस्थान पटियाला से पास आउट होने के बाद एक कोच के रूप में केरल स्पोर्ट्स काउंसिल में शामिल हो गए। उन्होंने स्कूली छात्रों को हॉकी सिखाने के लिए अथक अभियान शुरू किया, जिसके चलते राज्य को ओलंपियन दिनेश नायक और श्रीजेश के कोच जयकुमार और रमेश कोलप्पा जैसे बेहतरीन कोच मिल सके। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, यानी ShreeDhar Shenoy. पांचवा प्रश्न, हाल ही में किसने सार्वजनिक स्थानों पर सोशल डिस्टेंसिंग की निगरानी के लिए एआई आधारित साइबर फ़िज़िकल सिस्टम विकसित किया है? ऑप्शन है IIT Kharagpur, IIT Hyderabad, IIT Delhi या आईआईएससी बेंगलुरु। आईआईटी खड़गपुर के शोधकर्ताओं के एक समूह ने सार्वजनिक स्थानों पर सोशल डिस्टेंसिंग की निगरानी के लिए कृत्रिम बुद्धिमत्ता पर आधारित एक साइबर भौतिक प्रणाली विकसित की है। यह प्रणाली व्यक्तियों के बीच दूरी का पता लगा सकती है। यह डिवाइस फ़ील्ड की इमेजेस को कैप्चर करती है और स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा निर्धारित मानदंडों के अनुसार दूरी की गणना करती है। यह डिवाइस सोशल डिस्टेंसिंग के मानदंडों का उल्लंघन होने पर ऑडियो आउटपुट के माध्यम से प्रॉक्सिमिटी अलर्ट साउंड बजाने में सक्षम है। आईआईटी खड़गपुर परिसर के भीतर डिवाइस के तीन प्रोटोटाइप स्थापित करके इस सिस्टम का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए यानी आईआईटी खड़गपुर। छठा प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संविधान में अनुच्छेद 107 से अनुच्छेद 111 तक के समूह को विधायी प्रक्रिया शीर्षक दिया गया है। संसद के दोनों सदनों के पास अधिकार है कि वे संविधान के अधीन रहते हुए अपने लिए कार्यवाही के नियम खुद बनाएँ। उपरोक्त में से कौन सा या कौन से कथन सत्य है या सत्य हैं? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो। संविधान के अनुच्छेद 107 से अनुच्छेद 111 तक के समूह को विधायी प्रक्रिया शीर्षक दिया गया है।
इन अनुच्छेदों में विधि निर्माण की प्रक्रिया का उल्लेख संक्षेप में किया गया है। उससे संबंधित सभी नियम नहीं दिए गए हैं। संसद के दोनों सदनों के पास अधिकार है कि वे संविधान के अधीन रहते हुए अपने लिए कार्यवाही के नियम खुद बनाएँ। इसलिए संसद की विधायी प्रक्रिया को समझने के लिए उपरोक्त वर्णित अनुच्छेदों के साथ साथ लोकसभा तथा राज्यसभा के विशिष्ट नियमों को भी देखा जाना ज़रूरी है। संसद का प्रमुख काम कानून बनाना ही होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, यानी एक और दो दोनों। सातवां प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संसद में प्रस्तुत किए जाने वाले विधेयक दो प्रकार के होते हैं, सरकारी विधेयक तथा गैर सरकारी विधेयक। ये पहला कथन है। दूसरा कथन है, प्रक्रिया के आधार पर विधेयक चार प्रकार के होते हैं, साधारण विधेयक, धन विधेयक, वित्तीय विधेयक तथा संविधान संशोधन विधेयक। उपरोक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो। संसद में पेश किए जाने वाले विधेयकों को भिन्न भिन्न दृष्टि से वर्गीकृत किया जा सकता है, जैसे सरकारी विधेयक तथा प्राइवेट सदस्य विधेयक। सरकारी विधेयक वह होते हैं जो किसी मंत्री द्वारा पेश किए जाते हैं। मंत्री परिषद के सदस्यों के अलावा किसी भी अन्य सदस्य द्वारा प्रस्तुत विधेयक प्राइवेट सदस्य विधेयक कहलाते हैं, चाहे वह सदस्य सत्तारूढ़ दल का ही क्यों ना हो। दोनों तरह के विधेयकों को पारित करने की प्रक्रिया समान है। हालाँकि प्राइवेट सदस्य विधेयक का पारित होना प्रायः संभव नहीं होता है। प्रक्रिया के आधार पर विधेयकों को चार वर्गों में बांटा गया है: साधारण विधेयक, धन विधेयक, वित्तीय विधेयक तथा संविधान संशोधन विधेयक। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, यानी एक और दो दोनों कथन सही हैं। आठवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन साधारण बहस की अवस्था के संबंध में सही है या सही है? इसके अंतर्गत विधेयक पर सैद्धांतिक चर्चा होती है। इस दौरान विधेयक के सभी उपबंधों पर विचार विमर्श किया जाता है। कूट है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक और न ही दो। साधारण विधेयक कानून बनने से पूर्व कई चरणों से गुजरता है। उसमें से एक चरण है प्रथम वाचन, जिसके अंतर्गत साधारण बहस की अवस्था आती है। इसके अंतर्गत विधेयक पर सैद्धांतिक चर्चा होती है। इस दौरान विधेयक के पृथक पृथक उपबंधों पर विचार विमर्श नहीं किया जाता। इस अवस्था में सदन निम्नलिखित में से कोई कदम उठा सकता है। वह तुरंत चर्चा शुरू कर सकता है, चर्चा के लिए बाद की कोई तिथि निर्धारित कर सकता है, विधेयक को गहन विचार विमर्श के लिए सदन की प्रवर समिति को सौंप सकता है, विधेयक को दोनों सदनों की संयुक्त समिति को निर्दिष्ट कर सकता है और विधेयक को जनता की राय जानने के लिए सार्वजनिक किया जा सकता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, यानी केवल एक।
नौवां प्रश्न, साधारण विधेयक के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन राष्ट्रपति की स्वीकृति के विषय में सही है या सही है? संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित किए जाने के बाद प्रधानमंत्री द्वारा प्रमाणित विधेयक राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है। किसी विधेयक को अधिनियम बनने के लिए राष्ट्रपति की स्वीकृति अनिवार्य है। कूट है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो। संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित किए जाने के बाद पीठासीन अधिकारी द्वारा प्रमाणित विधेयक राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है, क्योंकि उसकी स्वीकृति विधेयक के अधिनियम बनने के लिए अनिवार्य है। अनुच्छेद 111 के तहत राष्ट्रपति के पास ऐसे विधेयक के संबंध में तीन विकल्प होते हैं। वह विधेयक को स्वीकार कर सकता है तथा उसकी स्वीकृति मिलने पर विधेयक अधिनियम बन जाता है। वह विधेयक को अपने पास रोक सकता है। विधेयक को रोकने का अर्थ Pocket veto का प्रयोग करना है। यदि राष्ट्रपति विधेयक के उपबंधों से संतुष्ट नहीं है तो वह उसमें संशोधन के कुछ सुझावों सहित उसे संसद के दोनों सदनों को पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है। यदि दोनों सदन राष्ट्रपति के सुझावों को स्वीकार या अस्वीकार करते हुए विधेयक को पुनः पारित कर देते हैं और राष्ट्रपति के पास अनुमति के लिए भेजते हैं तो राष्ट्रपति उस पर अनुमति देने के लिए बाध्य होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, यानी केवल दो। दसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कथन किसी विधेयक को दूसरे सदन को भेजने के बारे में सही नहीं है? कथन है, दूसरा सदन विधेयक को बिना किसी संशोधन के पारित करके प्रथम सदन को वापस भेज सकता है। वह विधेयक को कुछ संशोधनों सहित प्रथम सदन को वापस भेज सकता है। वह विधेयक को अस्वीकार कर सकता है या दूसरे सदन से पारित होने के बाद विधेयक को अधिनियम बना दिया जाता है। इसका विश्लेषण देखते हैं। जब एक सदन विधेयक को पारित कर देता है तो पीठासीन अधिकारी उस पर सहमति प्राप्त करने के लिए उसे दूसरे सदन को भेजता है। दूसरे सदन द्वारा प्राप्त किए जाने पर उसे विचार विमर्श के लिए सदन के पटल पर रखा जाता है। इस सदन में भी विधेयक के प्रथम, द्वितीय और तृतीय वाचन होते हैं। अंतिम स्थिति में दूसरे सदन के पास उस विधेयक के संबंध में निम्नलिखित विकल्प होते हैं। वह विधेयक को बिना किसी संशोधन के पारित करके प्रथम सदन को वापस भेज सकता है। विधेयक को कुछ संशोधनों सहित प्रथम सदन को वापस भेज सकता है। वह विधेयक को अस्वीकार कर सकता है। वह यह भी कर सकता है कि विधेयक को पड़ा रहने दे और कोई कार्यवाही न करे। दूसरे सदन से पारित होने के बाद विधेयक को राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है, क्योंकि उसकी स्वीकृति विधेयक के अधिनियम बनने के लिए अनिवार्य है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, यानी दूसरे सदन से पारित होने के बाद विधेयक को अधिनियम बना दिया जाता है। यह कथन सही नहीं है। तो चलिए आज का अभ्यास प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में रज पर्व त्योहार मनाया जाता है? ऑप्शन है ओडिशा, छत्तीसगढ़, झारखंड या उत्तर प्रदेश। तो कमेंट सेक्शन में इस अभ्यास प्रश्न का सही जवाब देना ना भूलें। अगले सेशन में कुछ नए प्रश्नों के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।